अगर आपका भी बीपीएल या गुलाबी राशन कार्ड बना हुआ है तो आपको इस वीडियो को ध्यान से देखने की ज़रूरत है। सरकार ने BPL Ration Card के लिए आपकी फैमिली आईडी के अंदर एक लाख अस्सी हज़ार तक की एनुअल इनकम वेरीफाइड होनी चाहिए, ये कंडीशन रखी थी। और जिनकी भी फैमिली आईडी के अंदर एक लाख अस्सी हज़ार एनुअल इनकम वेरीफाइड थी या उससे कम, तो उन सभी का BPL Ration Card बना दिया गया था हरियाणा सरकार द्वारा ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली। लेकिन बाद में समय समय पर हरियाणा सरकार द्वारा कुछ और कंडीशंस इसके अंदर जोड़ी गई, जैसे कि बिजली बिल की एक कंडीशन थी। तो पहले ये कंडीशन जो रखी गई थी वो बारह हज़ार रुपये एनुअल रखी गई थी, यानी कि आपका बिजली का बिल बारह हज़ार रुपये साल का इससे ऊपर नहीं होना चाहिए। लेकिन बाद में इस कंडीशन को हटा लिया गया था। लेकिन हाल ही में कुछ लोगों के राशन कार्ड फिर से कटने लगे हैं बिजली बिल द्वारा, लेकिन अब वो सीमा बारह हज़ार नहीं है। तो वह मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से आपका राशन कार्ड कट सकता है। तो इस तरह से राशन कार्ड कट के Exclusion लोगों की फैमिली आईडी में आ रहा है कि annual electricity bill more than twenty thousand per annum based on electricity consumption data of the last year of a member of the family. तो अभी जो ये लिमिट है वो बीस हज़ार रुपये कर दी गई है। अगर आपका बिजली का बिल बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है पिछले साल का, तो आपका भी राशन कार्ड कट जाएगा या फिर कट सकता है। तो आपको कैसे चेक करना है कि आपका राशन कार्ड इस कारण कटा या नहीं कटा, और अगर कट गया है तो इसका सोल्यूशन क्या है, तो आइए लेके चलते हैं आपको साइट पर। इसके लिए आपको इस साइट पर आ जाना है P P P office dot Haryana dot G O V dot in. इसके लिए आपको लॉगिन वाला बट ऑप्शन है, एक तो ये है, यहाँ से आप सिटीज़न लॉगिन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको Exclusion रिपोर्ट देखनी है तो आपको सिटीज़न कॉर्नर के ऊपर क्लिक करना है, रिपोर्ट Exclusion ग्रीवेंस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी फैमिली यस करना है, फैमिली आईडी नंबर डालना है और सर्च कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा जो आपकी फैमिली आईडी में रजिस्टर्ड है, वो डाल के आप यहाँ पे ओके करेंगे। ओटीपी डालने के बाद जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हो तो आपके सामने एक Exclusion वाला ऑप्शन नीचे खुलेगा, सभी मेंबर की डिटेल, और एक Exclusion वाला बटन आपको यहाँ पे नज़र आएगा। किसी भी मेंबर के सामने अगर आपको ये लिखा आता है annual electricity bill more than twenty thousand per annum, तो आपका राशन कार्ड कट चुका है। और अगर अभी तक आपका राशन कार्ड एक्टिव है तो कुछ ही समय में आपका राशन कार्ड इनएक्टिव शो कर देगा। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन सिर्फ यही है, अगर सच में आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल पिछले एक साल का बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो इसके लिए डिपार्टमेंट द्वारा अभी फ़िलहाल कोई सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं है, गलती से यहाँ पे बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा उठा रखा है, तो इसके लिए आपको अपने कंसर्न एडीसी ऑफिस में जाकर सूचित करना है, या फिर आप Exclusion की कंप्लेंट भी आप दायर कर सकते हो। यहीं पे आपको एक एक्शन मिलेगा, टेक एक्शन का, तो वहाँ से आप एक्शन भी इसके ऊपर ले सकते हो और ऑनलाइन इसकी कंप्लेंट भी आप कर सकते हो। लेकिन तभी इसका सोल्यूशन होगा जब आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल सच में बीस हज़ार से कम होगा। अगर सच में ही ज़्यादा मिला तो ये Exclusion आपका फ़िलहाल नहीं हटेगा। अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए इससे रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching this video.